नमस्कार दोस्तों आपका बहुत बहुत स्वावत है vampirehub.com की ओफिसील यूटूब चैनल पे और मैं हूँ आपका दोस्त अनुराग वीडियो इस टार्ट करने से पहले एक आवस्यक सुचना हमारे यूटूब चैनल पे गिववे चल रहा है जिसमें पार्टिसपेट करने के लिए आपको इस वीडियो को पूरा देखना है लाश्ट में एक सवाल आएगा जिसका जवाब देकर आप बन सकते हैं सर्प्राइज गिफ्ट विनर सर्प्राइज गिफ्ट आपको मिलेगा हर सो मुहर को क्योंकि हमारे चैनल पे विकली गिववे चलता है दोस्तो कैसे हो फाइनली माग एक ने वीडियो के साथ इसमें हम बात कर रहे हैं जिस वैकेंसी की हो बहुत ही खास है और ये वैकेंसी आई है एनेफसी के डिपार्टमेंट से यानि की नुकलियर फ्यूवल कॉम्प्लेक्स के डिपार्टमेंट से ये एक सेंट्रल गवर्मेंट की जॉब है केंदर सरकार की भरती है जिसके लिए ओल इंडिया से कैनिडियट अपलाई कर सकते हैं मेल वाफ मेल दोनों अपलाई कर सकते हैं दोस्तों यहाँ पर इस्टिपेंडरी ट्रेनी कैटेगरी वन से पोस्ट हैं कैटेगरी टू से पोस्ट है अपर डिविजन कलर्क से पोस्ट हैं वह वर्क एसिस्टेंट से पोस्ट है इस्टिपेंडरी ट्रेनी कैटेगरी वन के ल वहीं वर्क एसिस्टेंट के लिए 10 वी पास या 12 वी पास अप्लाई करेंगे सैलरी मिलती है 18,000 रुपाय पर मन्त तो दोस्तों काफी अच्छी वेकेंसी है चलिए जानते हैं इसके कंप्लीर डीटेल और आपको बताते हैं कि आप इसके लिए कैसे अप्लाई कर सकते हो लेकिन सबसे पहले मैं बता दूँ आपको अगर आपको इस वेकेंसी का एक्साम पैटर्न, सलेबस और फॉर्म फिल आपका वीडियो चाहिए तो आप जरूर सी इस वीडियो को लाइक कर दें इस वीडियो पर तीन हजार लाइक आती हम इसका फॉर्म फिल आपके वीडियो अप्लोड कर देंगी दोस्तो फाइलली हम आगे अपने वेबसाइट पर और आप देख सकते हैं अप्लाइब कर सकते हैं है। इस वेकेंसी को अप्लाइ करने का डिट है 21 दिसंबर से लेकर 60 दिनों बात तक यानि की 9 फर्वरी तक, कौन अप्लाइब कर सकता है इस वेकेंसी के लिए तो All India से candidate apply कर सकते है, job location भी रहेगी पूरे भारत में, अगर हम बात करते हैं इसके vacancy डीटेल की, तो यहाँ पर पहला post है, stipendary trainee category 1 से, इसके लिए diploma in mechanical, chemical, electrical, electronics, electronics and instrumentation, computer science, civil, architecture, automobile और B.C. chemistry, horticulture with 60% marks वाले apply कर सकते हैं, salary की बात करें, तो salary मिलती है, इस post के लिए पहले साल 16 रुपय, दूसरे साल 18 रुपय, वहीं after training 44,900 रुपीज पर मन्त, दूसरा post है यहाँ पर stipendary trainee category 2 से, इसके लिए RTIN, fitter, turner, welder, mechanist, electrical, electronics and instrumentation, air conditioning and refrigeration, diesel mechanic, plumber, carpenter, masonry, lab technician, और बारवी science with minimum 60% marks with physics, chemistry, maths वाले भी apply कर सकते हैं, और salary यहाँ पर मिलती है, इसके लिए, पहले साल में 10,000 रुपय, दूसरे साल में 12,000 रुपय, वहीं after training 21,700 रुपय से लेकर 25,500 रुपय पर मन्त, दूस्तों यहाँ पर तीसरा post है work assistant से, इसके लिए 10 वी pass या 12 वी pass अप्लाई करेंगे, और salary मिलती है 18,000 रुपय पर मन्त, दूस्तों फूर्थ vacancy यहाँ पर है upper division clerk से, यानि की UDC से, इसके लिए कोई भी graduate किसी भी discipline से apply कर सकते हैं, 50% mark चाहिए, और salary मिलती है इसके लिए 25,500 रुपय पर मन्त, यहाँ पर total vacancies 273 है, और IU SEMA की बात करें तो IU SEMA है यहाँ पर, इस्टिपेंडरी trainee category 1 के लिए 18 से 24 साल, category 2 के लिए 18 से 22 साल, वही upper division clerk, वर्क एसिस्टेंट के लिए 18 से 27 साल, दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ूंच से पहले आचाए giveaway question है, माचिस की तीली पर किसका मसाला होता है, आपके options है, फोस्फोरस, सोडियम, मैक्जी, इनिया, फिर कैल्सियम, अपनी जवाब comment box में ज इंटर्वियू पर और अपलाई करने का लिंक स्क्रीन पर सो कर रहा है, साथी उपर आई बटन पर भी सो कर रहा है, आप आई बटन से भी अपलाई कर सकते हो, वीडियो को लाइक और सेर कर दिजीगा, जय हिंद वंदे मातरम